जा रही है परमात्मा। पहला दुख तो गोदी खाली रही, दूसरा दुख पति की वहां छुटी गई, तीसरा दुख किस्मत कहां ले गई। इसी गम में मेरा दम निकल जाएगा, क्या खबर थी हमें एक बेटा बिना जीवन मेरा धूली में मिल जाएगा, क्या खबर थी हमें। रात का समय था, सुनीत झोपड़ी से निकल करके जंगल में पहुंची। जंगल में घुस नहीं पाई, वैसे नारद आ गए। नारद ने देखा तो खड़े हो गए। कौन है? अरे रात के समय जंगल में क्या करने आए? नाम क्या है तुम्हारा? बोले महाराज मेरा नाम सुनीत है, मैं यहां मरने के लिए आया। मरने? अरे मरना क्यों चाहती हो? तुम्हें नहीं मालूम आत्महत्या से बड़ा कोई पाप नहीं होता। सारी बात बताई, मेरे गर्भ से कोई संतान नहीं हुई, मैंने अपने पति का विवाह करवाया लेकिन फिर भी कोई पुत्र नहीं, इसलिए मैं मरने आया। नारद बोले अगर ऐसी बात है सुनी तो तुम मरो नहीं, घर लौट के जाओ और मेरी बात पर विश्वास करो, तुम्हारे गर्भ से बहुत सुंदर पुत्र होगा। सुनीति घर लौट आई। हमेशा नारद की बात इसके दिमाग में गूंजती रहती है, कब वो समय आएगा जब एक पुत्र मेरी गोद में खेलेगा। धीरे धीरे जब समय बीता है, एक दिन महाराज उत्तानपाद ने सिपाहियों को साथ में लिया और ये कहा आज हम शिकार खेलने के लिए जाएंगे। तो देर नहीं की, अरे नहीं पलक की देर रे लगाई, और लीने अपने संग रे सिपाही, और नहीं पलक की देर रे लगाई, और अपने संगरे सिपाही दई घोड़ा में एड़ लगाई, वेकट बनी में पहुंचो जाई। शिकार खेलने के लिए जंगल में पहुंचे हैं महाराज उत्तानपाद। सारे दिन तो शिकार खेलते रहे, शाम के समय जब ये लौट करके आए हैं सूरज के दरवाजे पर, क्या देखा, दरवाजा तो बंद है। उत्तानपाद ने दरवाजा खटखटाया, रानी दरवाजा खोलो, मैं दरवाजे पर खड़ा हूं, आवाज लगा रहा हूं, सुनिए तो सही। लेकिन किसी ने आवाज ही नहीं दी। आवाज भी कौन देता, क्यों? रानी जो थी ना कि सो नींद सोई गई रानी है रे जाकी सुनी नहीं गंगा रानी है सुख। नींद सोई गई रानी है रे जाकी सुनी नहीं रानी है सुख। देखा रानी तो पहले से ही सोई हुई थी। महाराज उत्तानपाद दरवाजा खटखटा रहे थे, लेकिन इन्हें सुनीति का ध्यान आ गया। दरवाजा खटखटाना तो बंद कर दिया। अश्व पर सवार हुए, ये सुनीत के नजदीक पहुंचे। सुनीत ने देखा तो झोपड़ी से निकल के बाहर आई है। अच्छा आसन तो नहीं था, उसी घास के ऊपर बिठा लिया बड़े प्यार से। महाराज बैठी है। उत्तानपाद बैठ गए। एक बात कही रानी, अगर तुम मेरी बात मान जाती तो आज ये दिन तुम्हें देखने के लिए नहीं मिलता, तुम्हारे ऊपर तो दुख ही दुख है। उत्तानपाद की बात सुन के सुनीत कहती है, महाराज पत्नी को चाहिए कि पति बड़े सुख से रहे, और जब पति के ऊपर कोई कष्ट नहीं है, कोई कलेश नहीं है, तो पत्नी तो उससे पहले ही सुखी है। श्री सुखदेव जी समझाते हैं कि राजन, महाराज उत्तानपाद एक रात अपनी बड़ी रानी के पास में रुकते हैं। सवेरा जब हुआ है तो ये छोटी रानी के दरवाजे पर पहुंचे। क्या देखा कि रानी दरवाजे पर ही खड़ी है। अंदर घुसने के लिए हुए तो सुरुचि ने रोक लिया, ठहरो, कहां जा रहे हो? उत्तानपाद बोले, रानी क्या हुआ, बड़ी नाराज लगती है। बोली, महाराज।